Hello you all, this is Mahesh Kumar and I extend once again a very very hearty welcome to all of you on your own YouTube channel that is Zenipex Education. Okay, Zenipex Education. Friends, हम एक सीरीज रन कर रहे थे और वो सीरीज थी learning tenses. Okay, learning tenses में इसमें हम तीन वीडियोस ऑलरेडी डाल चुके हैं जिसमें हम प्रेजेंट इंडेफिनिट, पास्ट इंडेफिनिट और इसी तरह से फ्यूचर इंडेफिनिट के अलावा कंटिन्यूअस तक tenses कवर कर चुके हैं। ओके, फ्यूचर कंटिन्यूअस तक हम कवर कर चुके हैं, इसलिए आज जो बारी है इस फोर्थ पार्ट में जो हम बात करने जा रहे हैं, फोर्थ वीडियो में जो बात करने जा रहे हैं वो हम आज करेंगे परफेक्ट tense की। Okay, present perfect, past perfect, future perfect. Okay, तो सेंटेंस हम वही दो कंटिन्यू कर रहे हैं जैसे कि हमने पहले कहा था कि हम सिर्फ दो सेंटेंसेस के माध्यम से ही, सिर्फ दो सेंटेंसेस के थ्रू ही पूरे tenses को आ, सीखेंगे, जिससे कि आपके लिए इजी रहे आ, जो इसेंस है उसको कैप्चर करना। ओके, सेंटेंसेस सिर्फ दो रखे हैं सिर्फ इस वजह से कि आपके लिए ये ग्रास्प करने में आसानी रहे कि आखिरकार कौन से चेंजेस हो रहे हैं। ओके, तो वही Meeta has gone to Mumbai, यहाँ परफेक्ट में चेंज हो गया वो। ओके, और सेकंड रहेगा वी से शुरू होने वाला, वही सीक्वेंस है फिर से। सबसे पहले हम अफर्मेटिव सेंटेंस देखेंगे, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, ये ही सीक्वेंस रहेगा। सबसे पहले हम प्रेजेंट के tenses देखेंगे, उसके बाद पास्ट, उसके बाद फ्यूचर। इसी तरह से प्रेजेंट में भी सबसे पहले अफर्मेटिव, फिर नेगेटिव, उसके बाद सिंपल इंटरोगेटिव जो कि हेल्पिंग वर्ब से बनता है, क्या वाले हिंदी में जो सेंटेंसेस क्या से शुरू होते हैं, क्या वह मुंबई जाता है, क्या वह मुंबई गया। ओके, और इसी तरह से फिर नेगेटिव इंट्रोगेटिव, सिंपल का नेगेटिव इंट्रोगेटिव, उसके बाद डब्ल्यू एच साउंड वाला negative interrogative, negative sorry interrogative, और देन डब्ल्यू एच साउंड वाला ही नेगेटिव इंट्रोगेटिव। ओके, तो सबसे पहले अफर्मेटिव रहेगा, फिर नेगेटिव, फिर इंटरोगेटिव, फिर नेगेटिव इंट्रोगेटिव, उसके बाद डब्ल्यू एच वाला इंट्रोगेटिव और उसके बाद डब्ल्यू एच वाला ही नेगेटिव इंट्रोगेटिव। तो हर एक tense को हमने इस तरह से छह सब ग्रुप्स में डिवाइड किया है फिर से। ओके, इसी तरह से हम आ, फिर पास्ट में करेंगे और इसी तरह से फ्यूचर।
तो देखते हैं सबसे पहले फर्स्ट एग्जाम्पल। जैसा आप जानते हैं परफेक्ट सेंटेंस जो कि नाम से ही पता चलता है, इनका नाम इसलिए ऐसा रखा गया है, इन tenses को इसलिए ऐसा कहते हैं क्योंकि इसमें कोई काम हो चुका होता है। ओके, हमें इन tenses को पढ़ करके यह एहसास होता है कि जो भी काम दे रखा है, जो भी काम को सेंटेंस बता रहा है, वो काम कंप्लीट हो चुका है, इसलिए इसको परफेक्ट नाम दिया जाता है। ओके, और दूसरी चीज ये कि इसमें वर्ब की हमेशा थर्ड फॉर्म आएगी, हमेशा, चाहे अफर्मेटिव हो, चाहे नेगेटिव हो, चाहे इंटरोगेटिव हो, चाहे नेगेटिव इंटरोगेटिव हो, कुछ भी फॉर्म बनेगी हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म ही आएगी। यानी यहाँ आपको वर्ब की, मेन वर्ब की कोई टेंशन नहीं लेनी, सिर्फ आपको हेल्पिंग वर्ब पे ध्यान देना है। और हेल्पिंग वर्ब भी बहुत ईजी है। जहाँ प्रेजेंट परफेक्ट में दो हेल्पिंग वर्ब हैं, हैज और हैव, वहीं पास्ट परफेक्ट में सिर्फ एक है और वो है हैड। ओके, देखिए प्रेजेंट परफेक्ट में आपको दो हेल्पिंग वर्ब मिलेंगी, हैज और हैव। पास्ट में सिंगल मिलेगी और फ्यूचर में फिर से आपको दो हेल्पिंग वर्ब मिलेंगी जो आप पहले भी देख चुके हैं, विल हैव और shall have. Okay, will shall आप पहले से पढ़ते चले आ रहे हैं, तो इस तरह से विल और शैल के साथ ही हैव लग जाएगा। विल और शैल किसके साथ आएँगे, इसके लिए रूल वही रहेगा जो हम पहले बता चुके हैं। ओके, तो सबसे पहले प्रेजेंट देखते हैं। प्रेजेंट में हेल्पिंग वर्ब हैज और हैव है, हम बता चुके हैं। हैज लगेगी सभी सिंगुलर्स के साथ और हैव लगेगी सभी प्लूरल्स के साथ। ओके, हैज सभी सिंगुलर के साथ, हैव सभी प्लूरल के साथ, बाकी मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म। ये सिंपल सा स्ट्रक्चर है। सबसे पहले जैसे कि हम पहले देख चुके हैं, सब्जेक्ट आएगा, ओके, जो एस वी ओ ऑर्डर है वही कंटिन्यू करेगा। सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर वर्ब, हेल्पिंग वर्ब, ओके, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म और उसके बाद ऑब्जेक्ट। ओके, जब आप नेगेटिव बनाएँगे तो हैज या हैव जो भी हेल्पिंग वर्ब है उसके जस्ट बाद नॉट आ जाएगा, जैसे कि पहले भी होता रहा है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। First sentence is Meeta has gone to Mumbai. Meeta Mumbai जा चुकी है। Okay, Meeta has gone to Mumbai, Meeta Mumbai जा चुकी है अगर हम हिंदी की बात करें। We have gone to Mumbai, हम मुंबई जा चुके हैं।
इनको कई बार हम इस तरह से ही बोल देते हैं कि हम मुंबई गए हैं, यानी हम मुंबई जा चुके हैं। Okay, Meeta has gone to Mumbai, we have gone to Mumbai. कुछ भी आप बना लीजिए, जैसे अगर आई से बनाएँगे, I have gone to Mumbai. Okay, I have done this work, I have done that work. जैसे I have done my homework, I have played cricket match और I have played cricket. Okay, तो सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म और उसके बाद object. It is so simple. फिर से देखिए आप, सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, ओके, उसके बाद मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म और उसके बाद ऑब्जेक्ट। और यही सीक्वेंस तीनों परफेक्ट में रहेगा, इसीलिए हम, अ, इस चीज को पहले भी क्लियर कर चुके हैं कि जो हम ये परफेक्ट एक साथ पढ़ रहे हैं, कंटिन्यूअस एक साथ पढ़ रहे हैं तीनों tenses के, और इसी तरह से फ्यूचर में हम पढ़ेंगे अभी, अ, नेक्स्ट वीडियोस में अपने, अ, परफेक्ट कंटिन्यूअस को, तो उसमें भी यही सीक्वेंस चलेगा। ओके, तो उसकी वजह यही है क्योंकि इन tenses में बहुत सारी सिमिलैरिटीज हैं, इनको ऐसे ही एक नाम नहीं दिया गया। ओके, तो Meeta has gone to Mumbai, we have gone to Mumbai. इसी का जब आप नेगेटिव बनाएँगे, इट बहुत ही सिंपल है, हैज और हैव जो भी हेल्पिंग वर्ब है उसके तुरंत बाद नॉट लगेगा। और ये हेल्पिंग वर्ब के बाद जो नॉट इंट्रोड्यूस हो रहा है ये सिर्फ और सिर्फ इसी में नहीं है, बल्कि हर एक tense में जो भी tense का आप नेगेटिव बनाएँगे तो हमेशा हेल्पिंग वर्ब के जस्ट बाद ही नॉट इंट्रोड्यूस होना है। ओके, हेल्पिंग वर्ब के जस्ट बाद, अगर हेल्पिंग वर्ब एक से ज्यादा है, जैसे कि आप फ्यूचर में देखेंगे आगे, तो वहाँ पे हेल्पिंग वर्ब का जो फर्स्ट पार्ट है उसके जस्ट बाद। Meeta has not gone to Mumbai, we have not gone to Mumbai. Okay, negative बन गया उसका। अब देखिए इंट्रोगेटिव, इंट्रोगेटिव में आपको कुछ नहीं करना, फिर से आपको अफर्मेटिव देखना है सिर्फ। ओके, फिर से एक बार अफर्मेटिव को देखिए, अफर्मेटिव में जो भी हेल्पिंग वर्ब आई है सिर्फ उसको उठा के शुरू में ले आइए। ओके, बाकी ऐसा ही सीक्वेंस रहने दीजिए सारे सेंटेंस का, पूरा सेंटेंस एज इट इज लिख दीजिए बाकी। ओके, देखिए हैज शुरू में आ गया इसलिए फर्स्ट लेटर उसका कैपिटल हो गया। मीता का क्योंकि मीता एक प्रॉपर नाउन है तो इसलिए फर्स्ट लेटर उसका कैपिटल ही रहेगा। Okay, but it will not be so in case of we, because we is a personal pronoun. Okay, सिर्फ पर्सनल प्रोनाउन है वो, तो इसलिए वो कैपिटल नहीं रहेगा, जब वो हम बाद में लेके जाएँगे तो वो स्मॉल हो जाएगा। तो हैज हम शुरू में ले आए, उसके बाद हमने मीता को एज इट इज लिख लिया, और जो बाकी भी सीक्वेंस था बस देखिए हैज आकर के यहाँ आ गया, और बाकी Meeta has gone to, Meeta gone to Mumbai, Meeta gone to Mumbai.
इसी तरह से सेकंड एग्जाम्पल में have we gone to Mumbai, have शुरू में आ गया, ओके, उसके बाद वी गॉन टू मुंबई। फिर से देख लीजिए, हैज शुरू में आ गया, Meeta gone to Mumbai, have शुरू में आ गया, have we gone to Mumbai. इसी तरह से जब आप नेगेटिव बनाएंगे इसी का, यानी नेगेटिव इंट्रोगेटिव बनाएंगे, हाँ यहाँ पे एक चेंज और करना है बस ये कि फुल स्टॉप की जगह क्योंकि क्वेश्चन बन गया है तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा देना है। ओके, तो फुल स्टॉप का जरूर क्वेश्चन मार्क हो जाएगा, बाकी कोई चेंज नहीं होने। इसी तरह से जब आप नेगेटिव इंट्रोगेटिव बनाएंगे तो उसके लिए आपको नेगेटिव देखना है सिर्फ। ओके, नेगेटिव में जो हेल्पिंग वर्ब है उसका भी जो फर्स्ट पार्ट है, अगर कहीं दो या दो से ज्यादा हेल्पिंग वर्ब है तो सिर्फ फर्स्ट पार्ट उसको उठा के शुरू में ले आइए, बाकी एज इट इज लिख दीजिए। Meeta has not gone to Mumbai, ये अफर्मेटिव था, ये सॉरी नेगेटिव था आपका। इसका जब आप इंट्रोगेटिव बनाएंगे तो हैज को उठा के शुरू में ले आइए, has Meeta not gone to Mumbai. इसी तरह से हैव को उठा के शुरू में ले आइए, have we not gone to Mumbai. Okay, देखिए हेल्पिंग वर्ब मीता के बाद हैज आ रही थी, यहां हैज को उठा के शुरू में ले आए, has Meeta not gone to Mumbai. इसी तरह से इसमें हेल्पिंग वर्ब हैव थी, हैव को उठा के शुरू में ले आए, have we not gone to Mumbai. Last में क्वेश्चन मार्क हो जाएगा बस। ओके, इसी तरह से जो डब्ल्यू एच वाले इंट्रोगेटिव्स होते हैं उसमें सिर्फ जो आपका ऊपर वाला इंट्रोगेटिव है, सिंपल इंट्रोगेटिव है, सिर्फ उसको देखना है फिर से। ओके, सिंपल इंट्रोगेटिव को देख लीजिए, सिंपल इंट्रोगेटिव से पहले जो आपका भी जो भी इंट्रोगेटिव वर्ड है वो इंट्रोड्यूस कर दीजिए। Why has Meeta gone to Mumbai, why have we gone to Mumbai. अगर इसी तरह से व्हेन लगाना है, व्हेन लगा दीजिए, when has Meeta gone to Mumbai, why have we gone to Mumbai. Okay, इसी तरह से कोई भी अगर आपका दूसरा भी वर्ड है तो इसी तरह से बना सकते हैं, who has gone to Mumbai. Okay, इसी तरह से जब इसका नेगेटिव इंट्रोगेटिव बनाना है तो फिर से जो ऊपर का नेगेटिव है सिंपल इंट्रोगेटिव का उसको देख लीजिए। ओके, और सब्जेक्ट के जस्ट बाद, सब्जेक्ट के जस्ट बाद, क्योंकि हेल्पिंग वर्ब तो उठा करके आपकी शुरू में आ गई है तो इसीलिए सब्जेक्ट के जस्ट बाद नॉट आ जाएगा सिर्फ।
Okay, why has Meeta gone to Mumbai. Okay, वही अगर आप देखेंगे, इसको भी देखेंगे या इसको भी देखेंगे तो सिर्फ जो भी ये सेंटेंस है इसके सेंटेंस के पहले ठीक वाई लग गया सिर्फ। जैसे यहाँ इसके पहले वाई लग रहा था, ऐसे ही यहाँ जो भी डब्ल्यू एच वर्ड है वो इनसे ठीक पहले इंट्रोड्यूस हो जाएगा, बाकी तो स्ट्रक्चर एज इट इज है ही। Okay, why has Meeta gone to Mumbai, why has Meeta not gone to Mumbai, why have we not gone to Mumbai. इसी तरह से आप पास्ट का देखिए, पास्ट में सिर्फ एक ही हेल्पिंग वर्ब रहती है। देखिए प्रेजेंट में तो फिर भी दो हेल्पिंग वर्ब थी, हैज, हैज लग रहा था सिंगुलर के साथ, अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो हैज लगेगा हेल्पिंग वर्ब, और अगर, अ, पास्ट, सॉरी, अगर, अ, प्लूरल है सब्जेक्ट तो फिर हेल्पिंग वर्ब जो होगी वो हैव लगेगी। ओके, सिंगुलर के साथ प्रेजेंट टेंस के परफेक्ट में सिंगुलर के साथ जो हेल्पिंग वर्ब लग रही थी वो हैज थी, प्लूरल के साथ हैव। ओके, परफेक्ट में पास्ट में ये भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एक ही हेल्पिंग वर्ब है, चाहे सिंगुलर सब्जेक्ट हो चाहे प्लूरल सब्जेक्ट हो, एक ही हेल्पिंग वर्ब, वर्ब रहेगी और वो है हैड। ओके, देखिए Meeta had gone to Mumbai, we had gone to Mumbai. सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद में हेल्पिंग वर्ब जो कि हैड है, उसके बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म और उसके बाद में ऑब्जेक्ट। अगर आप प्रेजेंट परफेक्ट को देखेंगे और पास्ट परफेक्ट को देखेंगे तो सिर्फ एक ही चेंज है और वो, और वो है हेल्पिंग वर्ब का, बाकी सेम है। यही फ्यूचर में भी रहेगा, सिर्फ और सिर्फ हेल्पिंग वर्ब, वर्ब बदलेगी, जैसे हम पहले भी कह चुके हैं। बार बार रिपीट करने का जो उद्देश्य है वो सिर्फ यही है कि आपको अच्छे से याद हो जाए, आप में के अंदर कोई कंफ्यूजन ना बचे। चीज़ों को मैनेज करिए, चीज़ों को व्यवस्थित करिए, आसानी से सीख जाएँगे। एक साथ बहुत सारे एग्जाम्पल अगर हम देखते हैं, जैसे कि अक्सर, अ, बहुत सारे ट्यूटर्स पढ़ाते हैं, तो उसमें क्या रहता है, उलझ जाते हैं, हम समझ में नहीं आता कि आखिरकार चेंजेस हो क्या रहे हैं। तो पहले इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, बहुत ही सिंपली सीख लीजिए, उसके बाद प्रैक्टिस कितनी भी करते रहिएगा। ओके, नहीं तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, वीडियो चलाते टाइम पॉज करिए, पॉज करके, अ, आप और भी इस तरह के बहुत सारे एग्जाम्पल्स और बना के देख लीजिए खुद। मैं यहाँ इसलिए नहीं कर रहा हूँ ऐसा क्योंकि इससे वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और अननेसेसरीली, अ, कहीं ना कहीं कंफ्यूजन होने की भी गुंजाइश रहती है। Okay, Meeta had gone to Mumbai, we had gone to Mumbai. Subject, helping verb, had, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट। इसी तरह से सब्जेक्ट और हेल्पिंग वर्ब, वर्ब की थर्ड फॉर्म और ऑब्जेक्ट। इसी का जब नेगेटिव बनाना है, कुछ नहीं करना, हैड के बाद नॉट लगा देंगे। देखिए Meeta had not gone to Mumbai, we had not gone to Mumbai.
Meeta had not gone to Mumbai, we had not gone to Mumbai. सिर्फ और सिर्फ नॉट लगाना है हेल्पिंग वर्ब के बाद, मेन वर्ब से पहले पहले। ओके, इसी तरह से जब आप इसका इंट्रोगेटिव बनाएँगे तो जो हेल्पिंग वर्ब है सिर्फ उसको उठा के शुरू में ले आइए, यानी हैड शुरू में आ जाएगा सिंपल इंट्रोगेटिव में। Had Meeta gone to Mumbai, had we gone to Mumbai. ये देखिए जो अफर्मेटिव सेंटेंस है उसको देखिए, अफर्मेटिव सेंटेंस के ही जो हेल्पिंग वर्ब है उसको उठा करके शुरू में ले आइए, बस आपको और कुछ भी नहीं करना, nothing has to be done, uh, more than that. Okay, सिर्फ ऑर्डर चेंज करना है आपको वर्ड्स का, बाकी और कुछ नहीं करना। Had Meeta gone to Mumbai, had we gone to Mumbai, जो हेल्पिंग वर्ब थी यहाँ पे सिर्फ उठा के शुरू में ले आए और लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगा दिया। ओके, इसी तरह से जब नेगेटिव इंट्रोगेटिव बनाना है, सिंपल नेगेटिव इंट्रोगेटिव, तो आपको फिर से जो ऊपर नेगेटिव बन रखा है उसको देख लीजिए और उसी की हेल्पिंग वर्ब उठा के फिर शुरू में ले आइए। Okay, Meeta had not gone to Mumbai था अफर्म, अ, नेगेटिव आपका, इसी का हैड उठा करके शुरू में ले आइए, had Meeta not gone to Mumbai आपका, अ, नेगेटिव इंट्रोगेटिव बन के तैयार है। Okay, had we not gone to Mumbai, negative interrogative. Okay, इसी तरह से अगर डब्ल्यू एच वाला बनाना है तो ऊपर वाला सेंटेंस देखिए और उसमें डब्ल्यू एच वाला जो वर्ड है वो इंट्रोड्यूस कर दीजिए। Why had Meeta gone to Mumbai, why had we gone to Mumbai. Okay, कुछ नहीं करना, जो ऊपर सिंपल इंट्रोगेटिव दे रखा है उससे पहले आप डब्ल्यू एच वर्ड इंट्रोड्यूस कर दीजिए। ठीक इसी तरह से नेगेटिव इंट्रोगेटिव बनाना है तो फिर से ऊपर जो नेगेटिव इंट्रोगेटिव सिंपल वाला दे रखा है उसको देखिए और उसके आगे फिर से वाई या जो भी, अ, आपका डब्ल्यू एच वर्ड है उसको इंट्रोड्यूस कर दीजिए। ओके, चलिए अब देखते हैं फ्यूचर, अ, परफेक्ट, फ्यूचर परफेक्ट को। देखिए यहाँ पे जो हेल्पिंग वर्ब है दो, वो दो पार्ट में आ गई है। ओके, हेल्प, यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब दो पार्ट में है, will have. Okay, will have या शैल हैव। हैव कॉमन रहेगा, सबके साथ हैव आएगा, लेकिन विल और शैल जैसे आप पहले देख चुके हैं वही रूल्स रहेंगे। ओके, फर्स्ट पर्सन के साथ शैल आएगा और बाकी सबके साथ विल। फर्स्ट पर्सन यानी आई और वी जो कि स्पीकर होते हैं। ओके, तो सिर्फ फर्स्ट पर्सन के साथ शैल, बाकी सबके साथ आई और वी। ओके, देखिए Meeta will have gone to Mumbai, बाकी पूरा स्ट्रक्चर वैसा ही रहेगा जैसे कि ऊपर था। Meeta will have gone to Mumbai, we shall have gone to Mumbai. Meeta के साथ जहाँ विल आया वहीं वी के साथ शैल।
Meeta will have gone to Mumbai, subject plus helping verb जो कि यहाँ विल हैव है, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म और उसके बाद ऑब्जेक्ट। सभी जो परफेक्ट tenses हैं आपके, सभी की जो स्ट्रक्चर रहेगी, जो फॉर्मेशन रहेगी, इस लिहाज से वो सेम है, सिर्फ हेल्पिंग वर्ब का अंतर पड़ रहा है, बाकी same. Okay, Meeta will have gone to Mumbai, subject will have plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। इसी तरह से we shall have gone to Mumbai, subject plus shall have जो कि हेल्पिंग वर्ब है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। इसी का जब आप नेगेटिव बनाएँगे तो जो फर्स्ट पार्ट है, यहाँ फिर से ध्यान रखिएगा, हम हालाँकि पहले भी बता चुके हैं, लेकिन यहाँ फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस हो रहा है ये, तो जो वर्ब है हेल्पिंग वर्ब, उसका जो फर्स्ट पार्ट है उसके जस्ट बाद आपको नॉट लगाना है। Okay, Meeta will not have gone to Mumbai, we shall not have gone to Mumbai. Okay, Meeta will not have gone to Mumbai, we shall not have not have gone to Mumbai. Helping verb का फर्स्ट पार्ट उसके जस्ट बाद नॉट लगाना, will not shall not. Okay, इसी तरह से जब आप इसका इंट्रोगेटिव बनाएँगे तब भी जो विल और शैल है सिर्फ वोट करके शुरू में आएगा, पूरी हेल्पिंग वर्ब नहीं आएगी। यहाँ ध्यान रखिएगा, जब आप सिंपल इंट्रोगेटिव बनाएँगे जो कि क्या से करके बनते हैं, क्या मीता मुंबई जा चुकी है, क्या मीता मुंबई जा चुकी होगी, इस सेंस में फ्यूचर परफेक्ट में। ओके, क्या मीता मुंबई जा चुकी होगी, क्या हम मुंबई जा चुके होंगे। ओके, तो हेल्पिंग वर्ब जो भी उसमें लग रही है उसका सिर्फ फर्स्ट पार्ट आएगा, will Meeta have gone to Mumbai, ना कि पूरा will have. Will Meeta have gone to Mumbai, इसी तरह से shall we have gone to Mumbai. Okay, और बाद में क्वेश्चन मार्क, सभी इंट्रोगेटिव्स में क्वेश्चन मार्क आना ही है। Will Meeta not have gone to Mumbai, जब इसी का नेगेटिव बनाएँगे तो नेगेटिव को देख लीजिए, जैसे हम पहले भी कई बार कह चुके हैं, जब भी आपको कोई आ, कभी भी अगर कोई आपको इंट्रोगेटिव बनाना है तो इंट्रोगेटिव के लिए आप ठीक उससे पहले जो आपका अफर्मेटिव आया उसको देख लीजिए, उसमें जो हेल्पिंग वर्ब है उसको उठा के शुरू में ले आइए। ओके, इसी तरह से जब आपको नेगेटिव इंट्रोगेटिव बनाना है तो आप नेगेटिव सेंटेंस को देख लीजिए और उसको उसकी जो हेल्पिंग वर्ब है उसको उठा के शुरू में ले आइए। ओके, तो वैसे यहाँ से विल शैल जो भी हेल्पिंग वर्ब थी वो उसको उठा के शुरू में ले आए, बाकी एज इट इज लिख दिया।
ओके, इसी तरह से जब आप डब्ल्यू एच वाला बनाएँगे, why will Meeta have gone to Mumbai, सिर्फ जो ये ऑलरेडी आप, क्योंकि ऑलरेडी एक, अ, इंट्रोगेटिव तो आप बना ही चुके हैं, आपके पास अब यहाँ है ऑलरेडी ऊपर सिंपल इंट्रोगेटिव, तो आपको और कुछ चेंजेस नहीं करने, सिर्फ और सिर्फ उससे पहले जो भी आपका डब्ल्यू एच वर्ड है उसको और इंट्रोड्यूस कर दीजिए और आपका नेगेटिव इंट्रोगेटिव बन के तैयार है। Why will Meeta have gone to Mumbai, why sorry negative interrogative नहीं बल्कि इंट्रोगेटिव डब्ल्यू एच वाला। तो why will Meeta have gone to Mumbai, why shall we have gone to Mumbai. इसी तरह से नेगेटिव इंट्रोगेटिव जो सिंपल वाला ऑलरेडी तैयार है उससे पहले आप डब्ल्यू एच वर्ड इंट्रोड्यूस कर देते तो डब्ल्यू एच वाला आपका नेगेटिव इंट्रोगेटिव बन करके तैयार हो जाएगा। Why will Meeta not have gone to Mumbai, why shall we not have gone to Mumbai. तो पढ़ते रहिए और हमें भी फीडबैक देते रहिए, ताकि अगर हमें ऐसा कहीं लगता है कि हम सुधार और सुधार करने की ज़रूरत है तो हम वो सुधार कर सकें और आपके लिए और भी ज़्यादा उपयोगी साबित हो सके। Okay, your cooperation in sense of that comments और that feedback, okay, is very valuable for us. It gives, uh, certain positivities to us. Okay, it provides us with, with those insights which, uh, which are essential to make our videos or our, uh, teaching method far more better. Okay, so we can be able to serve you in the better way. तो ट्राई करिए कि अगर आप वीडियो पे विजिट कर रहे हैं, हमारे चैनल पे विजिट कर रहे हैं, तो एक कमेंट छोड़ने की ज़रूर कोशिश करिए, और अगर आपको कोई सजेशन ऐसा लगता है तो ज़रूर दीजिए। अगर हमें ऐसा लगता है कि हाँ वो सजेशन बहुत काम का है और वो, अ, टीचिंग लर्निंग मेथड को और अच्छा बना सकता है तो हम उसको, अ, वेलकम करेंगे, उसको इंट्रोड्यूस करेंगे। Okay, that's all about this video. See you in the next one. Till then, keep studying, keep learning and keep growing.